तो कैसे आप सभी I hope सभी रोग अच्छी होंगे और अच्छे से मन लागा कर पढ़ाई कर रहे हैं ठीक है तो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे कि जो गंगा ने दी है उसका जो एरिया है यानि कि जो गंगा रिवर है कितने राज्यों से उसका बेसिंग जुड़ा हुआ ह और कितने राज्यों से होकर फ्लू करती है दो तरीके के कोईशन आपसे एक्जाम में पूछे जाते हैं ठीक है तो आज डेटेल से थोड़े हम गंगा रिवर के बारे में पढ़ेंगे ठीक है हम उसके ट्रिब्यूटरी वगरे इन सब के बारे में हमने आपको मैंने आपको लगा हुआ है इन सब के बारे में पढ़ेंदी कि यह जो है आपसे एक्जाम में पूछा जाता है और अगर आप चैनल पर आज पहले बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लिएजएगा और बेदेखो मैंने कल के लेक्चर में कल से मैंने टोटल 5-6 लेक्चर आपको लगवर इसमें मैंने जैसे आपके आपने अगर देखा होगा तो उसमें आपसे पूछा जाता है कि यह देश बताओ इसमें कौन-कौन से देशों की सीमा लगती है या नहीं लगती है ऐसा कोशन आपसे बहुत सारे देखे होंगे तो सभी जैसों से जो भी इंपोर्टेंट कंट्र अगर आपने चैनल जो वीडियो से नहीं देखे हैं तो प्लीज प्लीज बनी हुए उसमें जाकर आप देख लिजेगा ठीक है और इस वीडियो के नीचे उसका लिंग भी आम मैं देदूंगी आप उसमें से जाकर देख ले जाकर आप देखते हैं कि जो गंगा नदी है नवंबर चार नवंबर को इसको डिक्लेशर किया गया निशल लिवर लिट्यक अब जो गंगा रिवर है इंडिया में मतलब कि इंडिया की सबसे लार्जेश्ट रिवर कौन सी है गंगालादी है तो कितना परसंटे टोटे इसका एरिया पूरे भारत में हमारे 79 परसे ठीक रिवर कहां से उरिजिन होती है यानि कि निकलती कहां से इसका सोर्स क्या है आप से यह पूछ यह तो बहु पूछ नाम उजविका पूछ जाता है कि जहां सबसे पहले गंगा नदी मैदानी भाग में प्रवेश करते हैं तो आप से पूछ एसे कोशन जो है इतने भी मैंने यह पॉइंट लिखे हैं सारे कोशन एक्जाम में पूछे गए हैं यानि कि टूटल कितना परसंट एरिया ह है भारत में गंगा निवर का 79 परसंट इसका सोर्स क्या है निकलती कहां से गंगोत्री ग्लेशेर से सबसे पहले कौन से जगह मैदानी भाग जहां पर गंगा नादी प्रवेश करती है आंसर है हरिद्वार तीनों कितनी उग्जाम में आप से कोशन यह पूछे गा है इसलि कि तती में से घंगोत्री ग्लेशेर जहां से क्या निकलती है ओले भाऑ में देव प्रयाग इस जगहां पर जब तुरनों रधीया के अपसि infay भाग हूघ तब यहां से ओरिजिन नाम जो जहां से दोनों धाराओं के मिलने से एक धारा आगे बढ़ती हुए जाती है जिसके हम कहते हैं गंगरेंगा ठीक गंगार अधिया देखो कौन कौन से स्टेट मिला थी सबसे पहले तो उत्राखन हो गया उसके बाद आती है यूप में उसके ब प्रूत्राखन काद आती है यूप। इूपमें। बिहार में। दिधियर सरी बहर बरूत्याय कई जाती है पर काद गाली। इस सब्सकत्राथन एक च्टे के नाम क्या तो होिसी मेघे displaill प्रदेस से अजुअजु ऑड़ताइस Хड्यूए हर्यानु तौतरं थेमाजनु प्रदेस हर्यानु उसके बाद दिल्राश्चत प्रदेस राज़स्तान ग॥क्तर प्रदेस . उसके बाद 10 अफंड उक उखज यहां कोटल प्रदेस सब्सक्नि होके सबिल्सकूण० ग्यारा राजी हम तो इतने से रिष्ट होगा हुआ है बेसिं का मतलब आप समझ नहीं पा रहे होगे नहीं कि भी जैसे मालो । जैसे मालो यह गंगा नदी से यहां से कोई रिबर आपी जोंट हुई उसके बाद यहां सब और पूरा आगान चर्ण आपको बता इया कहा है और एक मिने आपको पड़ा है तो और अच्छे से आपको पढ़ना है तो जो दिल्लींन आपको पढ़ाए हुगी इसका लिएत्क प्लेश्ट बना हुआ है उसकी लिंक इस वीडियो के description में आपको मिल जाएगी उस पे जाकर आप देखे न जो गंगा नदी है वो उसका पूरा डीटेल है उसको हम कैसे पढ़ सकते है ठीक और उसको आपको देखो गंगा नदी के हर चीज के बारे में आपको जानना बहुत इंपरटेटेटेट ठीक क्योंकि एकजाम में जरूर कोशनिस से पूछाजेता है गंगा नदी को जो सवच करने के कशन ध्यान से खौशन की कोशन फे शुनणत गंगा रिवर को सवच करने के लिए किसी ये नाम आपसे पूछा गया है उनका नाम क्या है चाचा चाधरी जिसको बना गया था गंगा नदी को नाम पुछा गया है बुछा गया नाम में पहले हुए फेपरidente अगर कभी भी आएगा तो मैं आपको जरूरी वीडियो लेक्षिर प्रोवाइच पर जोगी ठीक है और आप अगर चैनल में पहले बार है और शेयर कर दिये थाइगे